नमश्वार आदाब मैं हूँ आपके साथ अलफराज और आज बात करेंगे असदुद्दीन उवैसी के मद्ध्य पिर्देश में साथ पार्षदों के जीतने के बाद 50 कॉंग्रेसी नेताओं ने ए आई एम एम जॉइन कर ली है इसे किस तरीके से देखते हैं हमारे साथ हमारे सायोगी उनसे बात करेंगे आकिल रजा मद्ध्य पिर्देश में अभी बीते दिनों पहले ही पार्षद साथ असदुद्दीन उवैसी ने मद्ध्य पिर्देश में जिताएं हैं अब उसके बाद कॉंग्रेस के जो एक्टिव कर रहे करता थे करीब 50 लोगों ने कॉ पहले ही चुनाब में साथ पार्षद जीतना सिर्फ खाता नहीं खोलना कहा जा सकता है इसको साथ पार्षद जीतना अपने आप में बड़ी बात है और उसके ठीक चार या पांच दिन बाद या हफते वर बाद एक बड़ी खबर आना ओएसी के लिए कि 50 कारेकरता वो कारे प्रदेश के लिए काम करते थे उन्होंने ओवैसी को मजबूत करने के लिए AIM AIM का दामन थामा और ये 50 कारेकरता जो शामिल हुए है अब सोचिए कि उनका जो जनधार है यानि AIM AIM का मद्धे प्रदेश में जो जनधार है वो कितना बड़ा होगा क्योंकि जीत की खुश प्रदेश में जो आगामी चुनाव है उस पर जो है असद्दिन वैसी की निगाएं हैं कहे चुके हैं कि वो चुनाव लड़ेंगे और उसके लिए पार्टी काम कर रही है और उस काम का नतीज़ा आपको आपके सामने रिजल्ट के तोर पर आ चुका है तो मैं यही कहना च साथ जुड़ना चाहें और हो सकता है कि वह इस तरह से जो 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 जॉइनिंग हो रही है उससे मद्धे प्रदेश में बड़ी कामियावी मिले मद्धे प्रदेश में एक तरफ 50 कार्य करता कॉंग्रेस को छोड़कर एम जॉइन कर लेते हैं बात करें अगर बिहार की तो ब बात और गोर करने वाली बात ये होगी कि वो जो छोड़कर गए हैं वो कौन थे क्योंकि वो पहले भी जो है छोड़कर आए थे आरलडी को और जिस सिमानचल से वो जीत कर गए हैं उस सिमानचल में असदुद्दिन वैसी ने बैक टू बैक रेलियां की थी उन्हें जितान के लिए समर्थन लोगों का जुटा सकते हैं उन्हें जिता सकते हैं सिमानचल के मुद्दों पर जनता को एक जुट कर सकते हैं सिमानचल में जिस तरह से बाड़ के हालात रहते हैं गरीबी के हालात हैं और वहाँ पर जो है अलब संख्यक लोग जादा हैं और उसमें जाके कि असरादग़िन वैशी ने उनके जो जरूरत के मुद्दे थी, उन मुद्दों को उटाया, और बताया कि तुम्हारी हिस्सिदारी सरकार में कैसे होगी, और बताया कि तुम्हारे पास तकkap किसी विदाएं हैं, वो किस तरह से आ सकती हैं जब ये जनता के मन में उन्होंने डाला तब जाकर उनके पांच विधायकों को कामियाबी मिली उनमें से चार छोड़ कर चले गए लेकिन गोर अब इस बात पर करना है कि जो अभी मौझूदा प्रदेश अद्याक्षित उन्होंने हार नहीं मानी है क्योंकि उन्ही के कहने से ये आये थे और अब वो कह रहे हैं कि जैसे पहले मैं गया था और चार को लेकर आया और अब मैं बापस जो है ये चार गए हैं ये चोविस को लेकर आएंगे तो अगर चोविस को लेकर आने का दम भरते हैं तो अपने आप में जजबाती बात है कि हार नहीं मानी है उन्होंने और उसके बाद साब देखेंगे चाहें वह सीमान चलके अलग-अलग एरिये हो जहां से विधायक चुनकर गए थे वहां की जनता की आवाज आप देखें कि वह नराज है और वहां पर खुद प्रदेश अद्यक जाकर जनता से मिल रहे हैं और पर उन्हें समर्थन भी मिल रहा है यानि यह उमीद मान के न चले कि आगे भी यही विधाय करेने वाले हो सकता है कि पार्टी की तरफ से कोई नया चेहरा हो और जनता उसको वोट दे तो यह आने वाला वक्त बताईगे अगामी चुनाव को लेकर जिस तरीके से देखा जा वोट कम्यावी नहीं मिली वोट देखे उत्तर परदेश में चुनाव लड़ा था ओट वएसी ने तो इत्तर परदेश की भूमी का अलग आना के को हराने के लिए हमें विकल्प की अगर जरूरत पड़ती है तो हम रीजनल पार्टियों की तरफ जाते हैं इसलिए असद दिन वैसी वहाँ पर जो है वोट हासिल करने में काम्याब नहीं रहे क्योंकि एक लहर मोधी विरोधी यह काओ कि भारती जनता पार्टी यह योगी व राजनीटिक दुरस्टी कोड है वो बदल जाता है चाहें वो मध्य प्रदेश हो दो नैशनल पार्टी है रीजनल पार्टी वहाँ पर नहीं है हावी चाहें वो गुजरात हो दो नैशनल पार्टी है तीसरी पार्टी अगर थोड़ा बहुत वह आगे बढ़ रही है तो व वस्पा हो या फिर आन्मादमी पार्टी हो क्योंकि इनका जनाधार बाकी राज्यों मजबूत नहीं यूपी में उपार्ञ्चों में इसलिए गुजरात का चुनाव आ रहा हैं असद्धिन उवैसी ने पहले ही जो है उनके पार्षद जीत चुके हैं और अब जब विधान् पर पोस्टर के जरीए बैनर के जरीए और वहां के जो ए आई-म-ाई-म के कारे करता हैं वो मेहनत में लगे हुए हैं अभी से यानि उन्होंने अपनी हार नहीं मानिये तक्सीम यह नहीं सोचाए कि हम यहां पर नहीं जीच सकते उन्हें पूरी उम्मीद है कि वहां पर वह ज पार्षट की रूप में ही चुना लेकिन चुना अब वैसी इस्तिति हर जहां जाते हैं कि वोट कटवा के लिए आते हैं लेकिन यह जो पार्टी है उसको भी उतना ही हक है जितना बागी पार्टी हो को है यह अपने मुद्धे जनता के सामने रखते हैं लोग उन्हें चु विए पर देख देखें की हैं विकल्ब के तो बहुत सारी पार्टी आहने आप क्यों नहीं कहते हैं लागार्श यह पीजरात में के मद्धि पर्देश पीस पी चुनाब लड़ रही वह वोग तीम है आप गुजरात में क्यों कहते हैं कि आम आद्मी पार्टी नहां जना बिचाने की कोशिश किया उत्तराखंड में आद्मी पार्टी ने जनधार बिचाने की अपना कोशिश किया उसे क्यों बीटीम नहीं कहते हैं उनके लिए आप कहते हैं कि विकल्ब तयार हो रहा है लेकिन AIM AIM अगर कहीं पर अपना जो है कंडिडेट कड़ा करती है तो उसको तो आप चुनोती देना चाहते हैं, तो आप मुद्दो के साथ चुनोती दीजे, वो होती है राजणी ती, ये आरूप से काम नहीं चलने वाला है, असदि उन्यूइसी की नीतिया कितनी सही हैं, कितनी गलत हैं, उनकी बातों पर जनता को कितना विश्वास है, या नहीं है, बूर्ट के रूप में पता चलेगा उनको उतना हक है ना उनकी परटी रेइ coil सरण हो जा finished है और चुनाब मने मुद्द भी रख सकते और अब हो जनता की हाथ में आप कौन होते हो बी टीम कहने वाले सी कहने वाले और मुझे लगता है चनता को इस फर्क पढ़ने वाला भी नहीं है जिनको वैसी की बातों पर विश्वास है वह उन्हें वोट देंगे बाकि जो और वोटर्स हैं चाहिए को भरती अंतर पार्टी के वोट देंगे देखना ही होगा भी इनकी यह कितना मजबूत साबित होते हैं बहुत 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 करने के हैं तो एक तरफ जहां असादुदीन वैसी को भी टीम कहते हैं तो वहीं अब असादुदीन वैसी पर लोग सोचने पर मजबूर जरूर назунंतर के साथ वोट बैंक बढ़ाने की बात करेंगे या जनता किस तरीके से देखेगी यह तो आने वाला वक्त बताएगा इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या कुछ राय बन रही है हमें कमेंट करके जरूर बताईए धन्यवाद